पटना और पटना की सड़कों का जाम की समस्या पटना में इतनी ज़्यादा है कि लोग कहीं जाने से पहले 4 घंटे ये तय करते हैं कि किस रूट पर सबसे कम Traffic मिलेगा, किस रास्ते पर गाड़ी सबसे आराम से चल पाएगी। कई बार तो लोग कहीं जाने का प्लान सिर्फ Traffic के ख्याल से ही कैंसिल कर देते हैं। लेकिन ये Traffic की स्थिति सबसे ज़्यादा मुश्किलें तब बढ़ाती है जब कोई इमरजेंसी हो। Traffic की स्थिति एक व्यक्ति को तब रुला देती है जब लाल बत्ती वाली एम्बुलेंस भी Traffic में अटक जाती है और अस्पताल पहुंचने में देरी के कारण हालत खराब होने की स्थिति उत्पन्न होने लगती है। इस समस्या के मद्देनज़र अब पटना के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल PMCH तक पहुंचने के लिए नया रास्ता तैयार किया जा रहा है, जिसके जरिए लोग बिना जाम में फंसे अस्पताल पहुंच पाएंगे। गंगापथ से PMCH को जोड़ने के लिए एक एलिवेटेड रोड का निर्माण कार्य किया जा रहा है। एलिवेटेड रोड में पश्चिमी एलिवेटेड रोड पर गार्डर चढ़ाने का काम पूरा हो चुका है। गंगापथ से PMCH को जोड़ने वाली इस सड़क का निर्माण अगले महीने तक पूरा कर लिया जाएगा। इस रोड का कंस्ट्रक्शन से जुड़ा कुछ काम अब भी बाकी है। पूरब साइड में एलिवेटेड रोड तैयार करने में 5 गार्डर चढ़ाने का काम अभी बाकी है। इस महीने के अंत तक गार्डर चढ़ाने का यह कार्य पूरा हो जाएगा। गार्डर चढ़ाने के साथ स्लैब कास्ट का भी काम होना है। ये सारे काम हो जाने के बाद फिनिशिंग का काम किया जाना है, जिसे पूरा करने में करीब 1 महीने का वक्त लग सकता है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि गंगापथ से PMCH को जोड़ने के लिए 525-525 मीटर के 2-2 लेन का एलिवेटेड रोड तैयार किया जा रहा है। PMCH boundary से लेकर राजेंद्र सर्जिकल ब्लॉक के बगल में 62 मीटर की 4 लेन सड़क तैयार की जा रही है। इससे लोग कम से कम जाम का सामना करके PMCH के अंदर तक पहुंच पाएंगे, क्योंकि कई बार ये होता है कि Traffic की समस्या के कारण इमरजेंसी कंडीशंस में भी अस्पताल पहुंचने में देर हो जाती है। खास तौर से PMCH जिस इलाके में है उस इलाके में Traffic की समस्या काफ़ी ज़्यादा होती है। ऐसे में कई बार एम्बुलेंस भी इस Traffic में अटक कर रह जाती है और अस्पताल पहुंचने में कई बार देर हो जाती है। और इन्हीं सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अब ऐसे रास्तों का निर्माण किया जा रहा है जिससे लोग इमरजेंसी की स्थिति में अस्पताल जल्द से जल्द पहुंच पाएं और Traffic की वजह से कोई अनहोनी ना हो। लेकिन यहाँ आपको एक बार ये समझा देते हैं कि रूट तक आप पहुंच कैसे सकते हैं। गंगापथ से PMCH के आने के लिए दिग्गा से 7.5 किलोमीटर से आगे 400 मीटर के पास यू टर्न लेकर बाईं लेन की सड़क से आना होगा, जबकि पश्चिम साइड से बने एलिवेटेड रोड से लोग गंगापथ की ओर से निकलेंगे। गंगापथ से PMCH के जुड़ जाने के बाद लोगों को अस्पताल पहुंचने में जाम नहीं मिलेगा। अशोक राजपथ में होने वाले जाम से राहत होगी। उत्तर bihar में PMCH आने वाले JP सेतु पार कर रोटरी के माध्यम से गोलंबर होते हुए गंगापथ से आप पहुंच जाएंगे। और ऐसे अगर आप इस रूट को समझ लेते हैं तो फिर कम से कम जाम का सामना करके आप जल्द से जल्द अस्पताल पहुंच पाएंगे। आप देख रहे थे Live Cities से सौम्या राठी की रिपोर्ट। अब बाकी की वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें। अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Live Cities के साथ आप ट्विटर पर भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।